So welcome back student to a new lecture on the problem solving of this question ये question आप लोगों में से ही मुझे किसी ने भेजा है और मैं अभी इसका solution प्रोवाइड करने बार हूँ देखिए ये polynomial का question है और इसके लिए आपको दो चीज का बहुत importance है ऐसे question को solve करने के लिए दो चीज बहुत important है पहला चीज आपका logic थोड़ा होना चाहिए और दूसरी चीज फर्मूले और इस फर्मूले में आपको कौन-कौन फर्मूले में में यूज होंगे वो फर्मूले है कुछ इस प्रगार के एक है a प्लस b का whole square जो क्या होता है a square प्लस b a square प्लस two a b ये फर्मूला ये बहुत यूज होगा एक इसी का negative में यहां पर negative हो जाता है अगर a minus b का whole square यहां negative हो जाता है और एक है a square minus b square equal to a plus b into a minus b ये दो फर्मूला तीन फर्मूला बहुत यूज होता है यहां पर ऐसे question बहुत सारा आपको मिलेंगे कभी आपको x plus one by x का दे देगा और बुलेगा x square plus one by x square का देने यहां पर दिया हुए पहले ही कि x square plus one by x square का value कितना है वो 7 यह हमको प्राफिले से ही given है हमको क्या करना है x cube plus one by x cube का value निकाला है बहुत easy question आप अगर logic थोड़ा सा लगा पाए अब देखिए यहां से अगर हमको x cube plus one by x cube तो यहां से आप थोड़ा सा logic लगा सकते हैं कि यहां पर a plus b का a cube का formula होता है यह भी आपको यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह जोगा क्या होता है a cube plus b cube plus 3ab into a plus b again आपको यह formula से नहीं आता है तो आप derivation देख सकते हैं मैंने फॉलिनोमियल का एक fourth lecture है उसमें मैंने सब बता हुआ है कि इस formula कैसे आता है और आप यहली भी कर सकते है a plus b का cube है यहांई a plus b into a plus b into a plus b है आप इसको तीनों का multiply करेंगे तो आदाम से आपको यह निकल जाएगा अगर मैं इसको a मानू इसको b मानू यहां पर a को अगर मैं consider करूँ x और b को consider करूँ 1 by x तो यहां पर a square plus b square है 2 a b तो है ही नहीं पर देखे बहुत आसानी से हो सकता है इसको मैं क्या कर दूँ अगर मैं इधर 2 जोर दूँ ठीक है अगर मैं 2 जोर दूँ तो हम लोग क्या करते है एडिंग 2 to both side अब ऐसा क्यों कर रहे है जस्ट थोड़े दिर में आउंको पता चल जाएगा एडिंग 2 to both side दो ही क्यों जोरे या अलग क्यों जोरे आपको यह समझ माझा जाएगा देखे उसके बाद यह क्या हो जाएगा x square plus 1 by x square plus 2 और इधर क्या हो जाएगा 7 plus 2 कोई effect तो नहीं पड़ा 2 minus 2 0 अभी हम 0 जोरे है और 0 किसी चीज में अफकोर्स जोर सकते है अब देखे यह है क्या तो यह अगर ध्यान से देखे अगर हम x plus 1 by x का whole square निकाले तब भी यह ही आएगा क्यासे तो देखे यह इसको अगर माने तो a square यानि x square प्लस b square यानि 1 by x square plus 2 a, a क्यों है यहाँ x into b क्यों है यहाँ 1 by x यहाँ से 1 by x और x तो cancel हो जाएगा कितना बजाएगा 2 ही बजाएगा ना arrangement ही ऐसा दिया रहेगा आपको बहुत अच्छे से इसने यही आपको mind लगाना रहता है कि इसमें आप कैसे भी 2 आप बोल सकते हैं 2 जोड़े और 2 घटा ही क्यों नहीं क्योंकि आपको कोशिश करना रहता है यहाँ पर्फेक्ट स्क्वेयर बनाने का जैसे यहाँ पे अब यह किसका फर्मॉला बन गए आप इसली यहां से देख सकते हैं कि x plus 1 by x का whole square का फर्मॉला यह बन गया और यह कितना आ गया और यह कितना आ गया नाइन यहां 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 गया थिरी ओके बहुत आसानी से यह निकल गया पोकि आपके अगर कोशिशन है कि टू घटा भी तो सकते थे तो घटा रहते तो x minus 1 by x का whole square आता पर इस condition में 7 minus 2 हो आता और यह answer हो जाता root 5 और root 5 का एक perfect square नहीं है इसलिए हमको कोशिश करना है कम सी कम यह perfect square में चले जाए इसलिए हम 2 जोड़े 2 घटा यह नहीं और 2 क्यों जोड़े 2 क्यों घटा यहां से आप रिलेट कर सकते हैं कि जोड़ेंगे घटाएंगे तो हमारे पास यह फर्मुला आजाए अब हमको निकालना क्या है तो to find करना है x q plus 1 by x q यहां पर थोड़ा सा logic लगांगे आप यहां पर क्या कर देंगे यह यहां पर हम x plus 1 by x q निकालेंगे क्योंकि इसमें भी यह term तो हमको आही जाएगा ठीक है यह तो आपके पास एक direct formula भी इसी से एक formula क्या बना सकते हैं हमको क्या चाहिए a q plus b q यहां से क्या बन जाएगा यहां से बन जाएगा a plus b ka whole q और इसमें से यह पूरा subtract कर लेंगे क्या minus 3ab into a plus b तो हमारा पास क्या बचेगा हमारा पास क्या बचेगा a q plus b q और यही हमको चाहिए यानि इस a plus b के whole q जिसका value हमारा पास है 3 उसमें से a q उसमें से 3ab into a plus b हमको subtract करना है तो वही चाहिए हम लोग कर लेते हैं तो हम लोग क्या ऐसे भी लिख सकते हैं कि इसको अगर first equation माले तो cube कर दे, cubing both side, जैसे squaring होता है ना वैसे cubing both side of equation first, equation first का, तो यह क्या हो जाएगा, x plus 1 by x a था, इसका cube कर दिया, plus 3 का cube कर दिया, sorry, equal to 3 का cube कर दिया, यह कितना हो गया, 3 3 जा 9, और 9 3 जा 27, ओके, अब देखिए, इसका formula पर बैठा दिजे, a plus b का whole cube, तो a cube, यानि a यहाँ पर x है, a cube, x cube, plus b cube, यानि 1 by x cube, plus 3ab, यानि 3 into a, a कोन है x, b कोन है, 1 by x, into a plus b, यानि x plus 1 by x, यह किसके बढ़ावर हो जाएगा, again, जो RHS है, यानि 27 है, उसके बढ़ावर, अब देखिए, यहाँ पर आपको सिर्फ इसका value चाहिए, यहाँ से x से x cancel हो जाएगा, आप आड़ाम से देख सकते हैं, यहाँ क्या बचा, x cube, plus 1 by x cube, equal to 3, sorry, plus 3 times x plus 1 by x, x plus 1 by x से कितना है, तो 3 value है, equation 3rd से, equal to 27, यहाँ से आप इसली देख सकते हैं, x plus 1 by x cube, आपके answer आपके पास, कितना जाएगा, 27, और यह इधर कर लेंगे, 3, 3, 9 है, 9 इधर कर लेंगे, कोगे हमको इतना ही है, तो 27 minus 9, यह कितना आगया, x cube, plus 1 by x cube, equal to 18, answer आपको, इसी तरका आपको बहुत सारा question solve कर सकते हैं, इसली यह सब बन जाता है, चलिए, उमीद है, आप, जिन्होंने question बेजा था, आप समझ गये हैं, या किसी और को हुए मदद मिला है, तो आप समझ गये हैं, तो